जय श्री राम। sanatan gyan ki ganga में आप सभी प्रबुद्धजनों का पुनः हार्दिक अभिनंदन है। देवों का दुलारा, प्रकृति का प्यारा एवं लक्ष्मी का लाडला हमारा हिंदुस्तान कभी सोने की चिड़िया के नाम से जाना जाता था। यहाँ की धरती सोने उगलती थी और यहाँ की नदियाँ रजत वर्षिणी थी। कालांतर में कुछ विदेशी आक्रांता आए और भारत माता के हृदय को लहूलुहान कर गए, परंतु भारत माँ के लाडले भी भारत माँ की रक्षा के लिए अपने तन और मन को न्योछावर कर दिया। और ऐसे लाडलों में एक नाम शुमार है हिंद शिरोमणि पृथ्वीराज चौहान की। पृथ्वीराज चौहान का सामना मोहम्मद गोरी से 16 बार होता है। 16 बार पृथ्वीराज चौहान मोहम्मद गोरी को हरा देते हैं और क्षमादान कर देते हैं। 17वीं बार बड़ी ही धूर्तता के साथ मोहम्मद गोरी पृथ्वीराज चौहान को कैद कर लेता है और उनको बेड़ियों में बांध करके यहाँ से काबुल लेके चला जाता है। वहाँ पर ले जा करके पृथ्वीराज चौहान की के साथ बड़ा ही बेरहमी से पेश आते हैं और उनकी आंखें तक निकाल दी जाती है। पृथ्वीराज चौहान अंधे हो चुके हैं। पृथ्वीराज चौहान के एक राज दरबारी थे चंद्रवरदाई कवि। चंद्रवरदाई कवि पृथ्वीराज के हर लड़ाई में करीब करीब साथ साथ रहे रहा करते थे और उनकी वीर गाथाएं सुनाया करते थे। चंद्रवरदाई जी से बर्दाश्त नहीं हुआ और वे काबुल के लिए प्रस्थान किए। वहाँ पर जाकर के उन्होंने संदेश पहुँचाया गोरी के पास और तब उन्होंने बोला कि शायद आपको ज्ञात नहीं है, पृथ्वीराज चौहान शब्द वेदी बाण चलाने में माहिर हैं, कुशल हैं। आपको विश्वास के लिए एक रणक्षेत्र तैयार करनी चाहिए और वहाँ पर लोहे के 7 तवे लगाना चाहिए और उसका भेदन पृथ्वीराज चौहान से करवा करके देख लेनी चाहिए। मोहम्मद गोरी को बड़ा आश्चर्य हुआ कि जो आदमी अंधा हो चुका है वो तीर कैसे चलाएगा, वो लक्ष्य का भेदन कैसे करेगा। कौतूहलवश उसने भी हाँ कर दिया। दरबार सज गया। पृथ्वीराज चौहान को दरबार के बीच में लाया गया। चूंकि वो अंधे हो चुके थे, उनकी आंखें फोड़ दी गई थी, इसलिए उनको बेड़ी वगैरह खुलवा करके और आज़ाद करके उनको एक स्थान पर ला करके बैठा दिया गया। हाथ में धनुष और बाण पकड़ा दिए गए। और उसके बाद से मोहम्मद गोरी की जितने भी सभासद से सब वहाँ पर बैठे हुए थे। चंद्रवरदाई ने आ करके पृथ्वीराज चौहान को बताया। क्या वो बताते हैं, कब काव्य पाठ के रूप में बताते हैं कि चार बांस चौबीस गज, चार बांस चौबीस गज अंगुल अष्ट प्रमाण, ता ऊपर सुल्तान है चूको मत चौहान। अर्थात चार बांस, ये लंबाई बता रहे हैं कि चार बांस चौबीस गज और आठ उंगली के दूरी के ऊपर मोहम्मद गोरी बैठा हुआ है, मौका मत चुकिएगा। कहने का मतलब कि काव्य पाठ के रूप में कवि चंद्रबरदाई ने पृथ्वीराज को उनके यहाँ से लेकर के और, और मोहम्मद गोरी तक की दूरी का व्याख्यान कर दिया कि इतनी दूरी पर वो बैठा है। अब, अब इसमें सिर्फ दिशा नहीं थी, किस दिशा में बाण चलाना है, दूरी तो इन्होंने बता दिया, दिशा नहीं थी। इसलिए चंद्रप्रदाई ने मोहम्मद गोरी को कहा कि हे सुल्तान, पृथ्वीराज चौहान अभी आपके कैद में हैं और आप सुल्तान हैं, इसलिए आप उन्हें आज्ञा दें शब्दवेदी बाण का करिश्मा दिखाने के लिए। मोहम्मद गोरी उनको आज्ञा देता है, बाण वेधन किया जाए। जैसे ही मोहम्मद गोरी आज्ञा देता है, उसकी आवाज़ सुनकर के पृथ्वीराज चौहान को अंदाज़ा लग जाता है कि किस, किस दिशा में बैठा हुआ है। दूरी तो पहले ही पता थी। शीघ्रता शीघ्र उन्होंने अपने बाण का संधान किया और मोहम्मद गोरी पर छोड़ दिया। मोहम्मद गोरी को जाकर के वो बाण लगी और उतनी ऊंचाई पर से मोहम्मद गोरी नीचे गिर गया और उसके पश्चात उसकी मृत्यु हो गई। राज दरबार में अफरा तफरी मच गई, भाग दौड़ मच गया और पूर्व नियोजित योजना के अनुसार चंद्रबरदाई ने पृथ्वीराज चौहान को और पृथ्वीराज चौहान ने चंद्रबरदाई को कटार मार करके एक दूसरे की हत्या करके और वहाँ से वो आज़ाद हो गए। कहने का मतलब कि ये जो भारत भूमि है, यहाँ की जो धराधाम है, यहाँ के ऐसे ऐसे भी लाल हुए हैं जो अपने प्राणों को न्यौछावर करके भी इस धरती के मान सम्मान को जीवित रखने में कोई कसर नहीं छोड़े हैं। हमें अपने बच्चों को भी भारतीयों की ये गौरव गाथा सुनानी चाहिए और उनके अंदर में देश प्रेम की भावना बढ़ानी चाहिए। फिर मिलते हैं एक नई कहानी के साथ, तब तक के लिए जय श्री राम।